बहू, घर के काम बस कर अब, मायके नहीं जाना, जाके जाने की तैयारी कर।
नहीं मम्मी, आज ना मैं अपने मायके नहीं जाऊंगी, अंजलि भी तो आ रही है आज।
अरे ज्योति, तेरी शादी को ना पूरे चार साल हो गए हैं, तुझे अभी तक अंजलि के नेचर का पता नहीं है। अरे वो अपने घर में आ रही है, इस घर की बेटी है, तो क्या टेंशन है? तूने तो वैसे भी आज जाके कल वापस आ जाना है, और अंजलि ने तो यहाँ पे दस पंद्रह दिन रहना है। और तेरी शादी के बाद ना बहन आई हुई है, और बहनों से मिलना तो ना मायके में ही ज़्यादातर हो पाता है। कोई बात नहीं बेटा, तू चली जा, और हो सके तो अपनी बहन को साथ भी लेती आना, आने का न्योता भी दे देना, और जाती हुई अपने भतीजे के लिए कोई गिफ्ट भी लेती जाना।
ठीक है मम्मी जी, फिर मैं कल ही वापस आ जाऊंगी।
जेठानी जी, वाह, यहाँ तो उल्टी गंगा बह रही है। अंजलि बेटी मायके आ रही है और बहू मायके जा रही है। आपने तो अच्छी छूट दे रखी है।
अरे नहीं नहीं छोटी, अंजलि ने तो अभी दस पंद्रह दिन रहना है, आजा अंदर आजा।
जेठानी जी, आपको तो बहू की लगाम खींचनी नहीं आती। मैंने अपनी बहू की लगाम खींच कर रखी हुई है और मेरी मर्जी के बिना हमारे घर में पत्ता भी नहीं हिलता। एक बार की बात बताऊं जेठानी जी, मेरी बेटी आई हुई थी सीमा, तो बहू की माँ बीमार हो गई, तो बहू ने मुझे बोला कि मैं चली जाऊं। मैंने तो साफ साफ मना कर दिया कि अगर तू चली जाएगी तो मेरी बेटी की सेवा कौन करेगा, मेरी बेटी यहाँ काम करने थोड़ी आई है। मैंने तो मना कर दिया। और एक बात और, मैंने तो ये बोला तू डॉक्टर है जो जाके अपनी माँ का इलाज करेगी। <laughs> मैंने तो रोक दिया।
अरे देवरानी जी, तो शिव ने कुछ नहीं बोला?
भाभी, चाची जी।
मेरा बेटा तो श्रवण कुमार है, वो तो बस माँ की सुनता है, और बहू की माँ वो तो कुछ दिन बाद वैसे ही ठीक हो गई। <laughs> और बेटी पूरे पंद्रह दिन लगा के गई। फिर बहू से मैंने पूरी चाकरी करवाई, पूरी सेवा करवाई, और जाते टाइम मैंने बेटे से बहू से दो साड़ियाँ, सूट, शगुन, मिठाइयाँ, बच्चों के कपड़े सब दिलवाया। अरे मेरे जीते जी मेरा बेटा बहू मेरी बेटी को नहीं देंगे तो मेरे मरने के बाद मुझे क्या पता। इसलिए मैं तो यही चाहती हूँ कि मेरे जीते जी मेरी बेटी का पूरा सम्मान हो।
अरे नहीं छोटी, मुझे इस बात की ना बिल्कुल भी चिंता नहीं है कि मेरे मरने के बाद मेरी बेटी के साथ कैसा सलूक होगा। मैंने तो उन दोनों के अंदर इतना प्यार बना रखा है ना, जैसे बहनें एक दूसरे का इंतज़ार करती हैं ना, वैसे ही वो ननद भाभी एक दूसरे का इंतज़ार करेंगी।
चाची जी। मम्मी बिल्कुल सही कह रहे हैं चाची जी। हम दोनों ननद भाभी को तो हमेशा एक दूसरे का इंतज़ार रहता है। क्यों भाभी?
हाँ अंजलि।
क्योंकि चाची जी जब भी मैं मायके आती हूँ ना तो भाभी के साथ घर के कामों में पूरा हाथ बटाती हूँ, क्योंकि ये मेरा मायका घर है। पहले भी तो यहाँ पर सारे काम खुद ही करती थी, तो अब मैं भाभी के ऊपर ना बोझ नहीं बनना चाहती, तभी तो भाभी को हमेशा मेरा इंतज़ार रहता है। और चाची जी आप भी सीमा दीदी को बोलो कि जब भी मायके आए ना भाभी के साथ मिलजुल कर रहें।
देखा, अंजलि ना बिल्कुल सही कह रही है छोटी। अगर हम जीते जी ननद भाभी में प्यार बनाएंगे ना, तो हमें अपने जाने के बाद ये चिंता नहीं रहेगी कि हमारी बेटियों का इस घर में सम्मान होगा या नहीं होगा।
जेठानी जी, मेरी बेटी तो प्यार बनाना चाहती थी अपनी भाभी के साथ। वो जब भी आती थी कुछ ना कुछ उसके लिए लेके आती थी, लेकिन मैं ही उसे मना कर देती थी।
तो मना करने की क्या ज़रूरत होती है छोटी तुझे? अगर सीमा अपने घर में सक्षम है, अपने भाभी के लिए कुछ लेकर आ सकती है, तो क्या हुआ? उन दोनों में प्यार ही बनता इस चीज़ से। बेटियां सिर्फ लेने के लिए तो नहीं होती। अरे ननद भाभी का तो रिश्ता ही एक दोस्ती का होता है, उन्हें निभाने दे अच्छी तरह।
हाँ जेठानी जी, आप सही कह रहे हो, मैं पूरी कोशिश करूँगी।
तो फ्रेंड्स, एक माँ को ना बड़ी ज़्यादा टेंशन होती है कि कल को मैं ना रहूँ तो मेरी बेटी का क्या होगा, मेरी बेटी का मायका तो नहीं ख़त्म हो जाएगा। और यदि बेटी का मायका ख़त्म होता है ना, तो उसका कारण क्या होता है? कारण भी खुद माँ ही होती है, क्योंकि वो अपने जीते जी अपनी बेटी में और अपनी बहू में बनने ही नहीं देती। ननद भाभी का रिश्ता होता है बहुत ही प्यारा। यदि उन दोनों के अंदर पहले से ही प्यार होगा ना, माँ के जीते जी ही प्यार होगा, तब कभी भी ऐसा नहीं होता कि बेटी का मायका छूट जाए। बेटियां बहुत ज़्यादा रोती हैं जब माँ चली जाती है, भाभियों से मिलने आती हैं और भाभियाँ उनको वही वक्त याद करवाती हैं कि वो वक्त याद करो जब तुम अपनी माँ के साथ मिलकर मेरी ही चुगलियाँ करती थी, मेरी ही बातें करती थी। और बहुत सारे घरों में ऐसा होता है, फिर गलत ठहराया जाता है भाभियों को।
उनको ननदों को अपनी गलती तो याद नहीं होती। तो ननद भाभी का रिश्ता बहुत प्यारा है, एक दूसरे के दुख सुख में काम आओ, प्यार से रहो। स्टोरी अच्छी लगी हो तो शेयर ज़रूर कर देना। और जो नए लोग हमारी स्टोरी देख रहे हैं, ऐसी ही और स्टोरी देखने के लिए Manchanda family vlog, Anjali Manchanda, mister and Mrs Manchanda और वनीता मनचंदा को फॉलो ज़रूर कर लीजिए। बाय।